नमस्कार दोस्तों मैं धीपक कुमार आगे एक और वीडियो लेखा है आप सब केस सामने दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उन एस्पेरेंट्स के बारे में जो ने इस साल गीट क्वालिफाई किया है अच्छे अच्छे रैंक से अब उन रैंक पर उनको क्या मिलेगा कौन-कौन से PSU उन रैंक पर उनको बुलाएगी और कौन-कौन से IIT में उनको admission मिल पाएगा उस रैंक तक और कौन-कौन से IIT में उनको apply करना है इस सारा मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि कौन से rank वाले को किस IIT के लिए जाना चाहिए कौन से NIT के लिए apply कर सक सकते हैं आप कौन-सा IIT आपके लिए best होगा कौन-सा IIT पर apply कर सकते हैं आप प्यस्यू का call आएगा या नहीं आएगा उस रैंक पर इस सारा मैं इस वीडियो को अंदर cover करने वाला हूँ तो इस वीडियो को last तक दीखिएगा और अगर आप नहीं इस चैनल पर तो चैनल को पेश्यू का call जाता है सबको हाँ अब उसके अंदर जिनके रैंक 500-600 तक हैं उनका प्लेस्मेंट तो कंफर्म है कि उनका कहीं ने कहीं हो जाएगा अब जिनका रैंक 600 से ऊपर है उनका डिपेंड करता है कि वो GDR-PI में कैसा परफॉर्म करते हैं वो ग्रूप डिस्कॉशन परफॉर्म करते हैं वो उसके बेस पर उनकी सेलेक्शन डिपेंड करती है अब आता है दोस्तों गेट के तुरूं एम्टेक के लिए तो एम्टेक के लिए कितने रैंक वालों को कौन से आपलाई करना चाहिए तो पहला बताता हूं मैं अगर आप डेली की बात करें आप त इत अफंड्रेट एट फिट नाइनाट तक रांक की भी हैं वो लोग भी अपलाई कर सकते हैं आइट देली के लिए नाइनट रांक तक छीक है अब मतलब इनका यह भी है कि आइट देली में कोई खास टाकेज नहीं मिलता प्लेशमेट के बाद आप नहीं कोई खास अबरो IIT Bombay तो भी वही शीन है उसमें All In A Rank अगर आपका 750 है 750 के अंदर आपका All In A Rank आ रहा है तो अपलाई कर सकते हैं आप इस IIT के लिए यह IIT बेस्ट है जॉब के लिए अगर आप एक प्लेस्मेंट चाहरे हैं जो आपको PSU नहीं मिल पाया गेट से आप अच्छा जॉब चाहरे हैं प्लेस्मेंट चाहरे हैं तो IIT Bombay आपका सही option हो सकता है वहाँ पर आपको एक अच्छा प्लेस्मेंट मिल सकता है अच्छा पैकेज मिल सकता है अब दोस्तों तीसरा और चौथा IIT है IIT कानपूर और IIT खड़कपूर यह दोनों में अप्लाय वही कर सकते हैं जिनका रैंक All in a Ranking 800 के अंदर है यह 850 है तो भी ट्राय कर सकते हैं अप्लाय करने का अब ट्राय कर सकते हैं 850 तक भी एक दोड़को फैट है तो दोस्तों यह जो IIT दोनों है यह दोनों जौप भी देते हैं आपको प्लेश्मंट भी देते हैं और आपको अब रोड जाने की Ahपोर्ट इन दोनों का नाम मैंने साथ में इसविह लिया क्योंकि यह दोनों के विलकुल जो विलकिंग फंसल से सीम तो आप अप्लाई कर सकते हैं M-tech के लिए और IIT मदराज का सीन ऐसा है कि वहाँ पर maximum students जो होते हैं वह सौथ इंडिया के ही होते हैं क्योंकि वहाँ के जो students हैं गेट में अच्छा score अचीव किया हुआ है वह बाहर नहीं आना चाहते तो वह कोशिस करते हैं कि वहीं पर IIT मदर रूर्की में अगर आपको अपलाई करना है तो आपकी ओलने रैंकिंग फिप्टीन हंड्रेट तक होई जो एक सिक्स्टीन हंड्रेट तक भीचे लेगी वहां तक वह कंसिडर कर लेते हैं ठीक है अब इस IIT का सीन ऐसा है कि इस IIT में maximum जो जॉब्स मिलते हैं आपको प्लेस करने के लिए आपकी ओलेंडर रैंकिंग 2000 होनी चाहिए 2000 के अंदर होनी चाहिए मतलब तो जाकि इसमें अपलाई कर सकते हैं और इसमें एम्टेक के बाद जो अपोचुटिस होती है वह बहुत कम मिलते हैं क्योंकि प्लेस्मेंट्स जो आती हैं वह maximum non-technical companies आती हैं बैजू वाले काम मिल सकते हैं रेजुनेंस जाता हैं वहाँ पर क्यमपस के लिए तो teaching jobs मिलना ज्यादा इजी हैं वहाँ पर अगर आप teaching में इंट्रेस्टेड हैं तो आईटी गूटी गौहार्टी आपके लिए अच्छा option हो सकता है दोस्तों जो मैं और रैंकिंग बता रहा हूं आपको यह जेनरल category के लिए बता रहा हूं अगर आप OVC के लिए बिलोंग करते हो तो इन रैंक्स पे 1.5 multiply कर दे और अगर आप SC कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 2.5 times multiply कर दे अगर आप ST कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो इसमें 4 times multiply करते हैं ठीक है I hope मैंने आपको तो अगर आप चाहेंगे तो अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं बना दूगा ठीक है अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करें इस वीडियो को मैक्शन बूल अस्परेंट्स के साथ सेर करें और अगर आप चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोलें मैं ऐसा ही वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहत करने वाद यहाद देखने के लिए